Hello friends, welcome to Studyguru Pathshala. मैं अभिलाष और आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट essay के टॉपिक को, और ये essay होगा Aarogya Setu App पर। ठीक है, आप इस टॉपिक को ज़रूर तैयार करिए। SSC, CHSL, CGL, MTS और बैंक सेलेक्टेड एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है ये, और एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, तो इसको आप ज़रूर देखना, अच्छे से इसको तैयार करना, और इससे रिलेटेड जो अलग अदर टॉपिक्स हैं उनको भी आप तैयार कर सकते हो। उसकी भी प्लेलिस्ट कंप्लीट बनी हुई है, तो आप उसको देख सकते हो। सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हैं आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। ठीक है, तो essay और Letter दोनों की प्लेलिस्ट बनी है, दोनों को आप देख लेना जाके। राइट दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स, आप इन बुक्स को ले सकते हो जो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिल जाएंगी। इनमें आपको सारे मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स मिल जाएंगे जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, और इनमें जितने भी रीसेंट टॉपिक्स हैं वो सब इंक्लूडेड हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ पर विद इन वर्ल्ड लिमिट सारे टॉपिक्स मिल जाते हैं जिनको आप तैयार करोगे। साथ ही साथ लेटेस्ट टॉप पैटर्न पर बेस्ड होंगे सारे के सारे टॉपिक, चाहे वो essay हो और चाहे वो Letter हो, दोनों ही आपको सिंगल बुक में मिल जाएंगे। तो अलग से दो बुक लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक ही बुक से आप तैयार कर सकते हो दोनों चीज़ों को। राइट, और लोएस्ट कॉस्ट में आपको ये बुक मिल जाएगी, एडिशनल थर्टी परसेंट Discount भी मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप डिस्काउंटेड रेट्स पे इन बुक्स को ले सकते हो अपने एग्जाम के हिसाब से, SSC CGL, CHSL, SSC GST या फिर आईपीएस पीओ के लिए। राइट फ्रेंड्स, और बढ़िया तरीके से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। राइट, तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। Let's start. दोस्तों क्वेश्चन आपको यहाँ पर इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करना है। इस टॉपिक को शुरुआत कैसे करनी है ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप शुरुआत कर सकते हो जैसे कि India has been combating the COVID nineteen pandemic for from the last few months. ठीक है, यानी कि जैसे कि इंडिया जो है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से लड़ रहा है कई महीनों से। For reducing the spread of this viral disease, the Prime Minister Narendra Modi called a nationwide lockdown from first twenty fifth March to fourteenth April. ठीक है, यानी जो फर्स्ट फेज लॉकडाउन का शुरू हुआ था वो ट्वेंटी फिफ्थ मार्च से शुरू हुआ था। ठीक है, तो आप ये बता सकते हो कि इस वायरल डिजीज़ को रिड्यूस करने के लिए, इसकी स्प्रेड को कम करने के लिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने नेशन वाइड लॉकडाउन को बुलाया, कहा। ठीक है, मतलब एक तरह से नेशन वाइड लॉकडाउन लॉन्च किया जो कि ट्वेंटी फिफ्थ मार्च से लेकर के फोर्टीन अप्रैल तक था। Right, due to rise in number of cases this lockdown was extended until June. ठीक है, इसके बाद जब नंबर ऑफ केसेस बढ़ने लगे तो ये जो लॉकडाउन है इसको जून तक बढ़ा दिया गया। Right, and afterwards finally move toward unlocking, और उसके बाद जो है अनलॉकिंग की प्रक्रिया शुरू हो गई। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर आप बता सकते हो सिनेरियो को, कोविड का क्या सिनेरियो रहा, कैसे लॉकडाउन की शुरुआत हुई, कैसे लॉकडाउन बढ़ा और कैसे अनलॉकिंग की शुरुआत हो चुकी है और अनलॉक हो चुका है भारत। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर आप शुरुआत कर सकते हो इसके रिगार्डिंग। राइट, अब देखो इसके बाद While addressing the Indians about this extension, the PM Narendra Modi also asked every citizen to use a mobile-based application named Aarogya Setu App. ठीक है, यानी कि जब सेकेंड लॉकडाउन जो है बढ़ा, सेकेंड लॉकडाउन लगा, तब वो पीएम नरेंद्र मोदी जी ने अपनी स्पीच में सभी लोगों से आग्रह किया कि वे सभी जो है मोबाइल बेस्ड एप्लीकेशन का यूज़ करें जिसका नाम है Aarogya Setu App. ठीक है, मतलब इस Aarogya Setu App का यूज़ करने के लिए मोदी जी ने सभी को आह्वान किया। ठीक है, तो इस यहाँ पर आप बता सकते हो कि यहाँ से इसकी शुरुआत हुई, इस तरह से जो है लोगों को Aarogya Setu App के बारे में पता चला। ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पर जो है इसका इंट्रोडक्शन दे सकते हो बढ़िया तरीके से, भूमिका बनाते हुए बढ़िया तरीके से आप यहाँ पर शुरुआत कर सकते हो, राइट। इसके बाद आगे आप यहाँ पर इससे रिलेटेड ऐप से रिलेटेड चीज़ें बता सकते हो, जैसे कि it is a Bluetooth based Indian COVID nineteen tracking mobile application. ठीक है, यानी कि ये ब्लूटूथ बेस्ड एप्लीकेशन है जो कि कोविड नाइन्टीन को ट्रैक करने के लिए है, right. This app is developed by the National Informatics Centre, यानी एनआईसी द्वारा जो है इसको डेवलप किया गया था, which is a part of Ministry of Electronics and Information Technology. ठीक है, एनआईसी जो है Ministry of Electronics and Information Technology का एक पार्ट है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत आता है, राइट। तो इस ऐप के बारे में आप बता सकते हो इसको किसने डेवलप किया और एनआईसी जो है इसको डेवलप करती है और क्यों डेवलप किया गया, सारी चीज़ें आप यहाँ पर बता सकते हो। ठीक है, कोविड नाइन्टीन को ट्रैक करने के लिए इस एप्लीकेशन को डेवलप किया गया, राइट। अब इससे रिलेटेड आप बता सकते हो, the purpose of Aarogya Setu app is to spread awareness about the COVID nineteen pandemic and to connect essential COVID nineteen related health services to the people. ठीक है, यानी जो पर्पस था Aarogya Setu App का ये यही था कि जो स्प्रेड है कोविड नाइन्टीन की उसको रोका जा सके। ठीक है, अवेयरनेस को बढ़ाया जा सके, जो स्प्रेड है कोविड नाइन्टीन बढ़ रहा है उसको रोका जा सके, उसके लिए अवेयरनेस इस इससे रिलेटेड जो है अवेयरनेस बढ़ाई जा चुके, लोगों में जागरूकता लाई जाए कोविड नाइन्टीन के रिगार्डिंग। ठीक है, इसीलिए इस ऐप को लॉन्च किया गया। साथ ही साथ जो essential COVID nineteen health services हैं उसको भी कनेक्ट करने के लिए इस ऐप का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो वो भी आप यहाँ पर बता सकते हो, right. It also shares best practices and advisories regarding COVID nineteen. ठीक है, यानी कि इस ऐप के द्वारा जो है जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं और एडवाइजरीज भी जारी की जाती हैं कोविड नाइन्टीन के रिगार्डिंग। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन इससे रिलेटेड आप यहाँ पर बता सकते हो, पर्पस बता सकते हो क्यों इस ऐप को लॉन्च किया गया, किस वजह से इसको लाया गया मार्केट बेसिकली इंडिया में, राइट। तो इस तरह से इसके रिगार्डिंग आप बॉडी सेक्शन में सारे पॉइंट्स को लिख लोगे।
इसके बाद हम लोग दोस्तों आगे बढ़ते हैं। बॉडी सेक्शन में ही और भी चीज़ें आप यहाँ पर बता सकते हो कि this app suggest several measures to the user such as self-assessment test, social distancing, do's and don'ts between COVID-19। यानी ये जो ऐप है ये कई तरह के मेजर्स सजेस्ट करती है, जहाँ पर यूज़र जो है सेल्फ असेसमेंट टेस्ट के बारे में यहाँ पर बताया जाता है यूज़र को, social distancing, dos and don'ts क्या हैं वो सारे जो हैं कोविड नाइन्टीन के रिगार्डिंग सारी यहाँ पर जानकारी इस ऐप के थ्रू दी जाती है। ठीक है, तो ये आप यहाँ पर बता सकते हो। इसके बाद देखो, if a user it is at high risk the app will automatically advise him to go for a test at a nearby testing centre immediately. ठीक है, यानी अगर कोई यूज़र जो है हाई रिस्क पर होता है इस, अ, कोविड नाइन्टीन के, तो ये ऐप जो है ऑटोमेटिकली उसको एडवाइस कर देगी, उनको एडवाइस कर देगी कि जो नियर बाई टेस्टिंग सेंटर है वहाँ पे जाके टेस्ट कराएं इमीडिएटली। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर जो है आप इसके रिगार्डिंग जो है बता सकते हो, इस ऐप की भूमिका बता सकते हो कि ये इसका क्या रोल है, राइट। इसके बाद देखो, there are some disadvantages of this app as it does not provide any concrete assurance that the centralised data would not be used for other purposes. अब देखो इस ऐप की जो सबसे बड़े ड्रॉबैक है वो यही यहाँ पर आप बता सकते हो कि इसमें जो है कोई कॉन्क्रीट एश्योरेंस नहीं है, मतलब एक पुख्ता एश्योरेंस नहीं दी गई है इसमें इस बात की कि जो डेटा यूज़ किया जाएगा, डेटा जो कलेक्ट किया जा रहा है इस ऐप के द्वारा, उसको अदर पर्पजेस के लिए यूज़ नहीं किया जाएगा, इसके रिगार्डिंग कोई एश्योरेंस नहीं है, right. The data for the Aarogya Setu is prone to misuse as India still does not have any data protection law. ठीक है, आप ये भी कह सकते हो जो डेटा है आरोग्य सेतु में वो मिस यूज़ किया जा सकता है, ठीक है, उसका मिस यूज़ किया जा सकता है किसी के भी द्वारा, क्योंकि इंडिया में अभी भी कोई भी डेटा प्रोटेक्शन लॉज नहीं है। ठीक है, तो ये एक बड़ा इशू है जिसको लेकर के आरोग्य सेतु के ऊपर जो है काफ़ी सारे भ्रम फैलते रहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप बता सकते हो इस तरह से डिसएडवांटेजेस इसके बता सकते हो कि सबसे बड़ा डिसएडवांटेज यही है कि जो डेटा होगा वो बिल्कुल पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है कि वो सेफ ही रहे, वो किसी और के पास भी जा सकता है, ठीक है, अदर पर्पस के लिए। तो ये भी आप यहाँ पर दोस्तों बता सकते हो, राइट। इसके बाद देखो यहाँ पर और भी चीज़ें आप इसके ड्रॉबैक्स बता सकते हो, जैसे कि the app is of no use for the non smartphone users. ठीक है, यानी कि जिनके पास स्मार्टफोन नहीं है उनके लिए ये ऐप किसी काम की नहीं है। ठीक है, मतलब वो इस ऐप का यूज़ कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि ये ऐप जो है केवल स्मार्टफोन यूज़र्स के लिए ही है, राइट। तो ये भी एक इसका ड्रॉबैक है जो आप बता सकते हो। There is no any other alternative for them as well, यानी कि उनके लिए और कोई अल्टरनेटिव भी नहीं है। ठीक है, यानी केवल उन्हीं के लिए ये इस ऐप बनी है जिनके पास स्मार्टफोन है, इसके अलावा कोई अल्टरनेटिव नहीं रखा गया जिससे जिनके पास स्मार्टफोन नहीं है उनको भी इस बारे में पता चल सके, राइट।
तो इस तरह से यहाँ पर आप इसके कुछ ड्रॉबैक्स भी बता सकते हो जो जेन्यून है, ठीक है। हालांकि आप गवर्नमेंट के रिगार्डिंग लिखोगे लेकिन आप यहाँ पर जेन्यून चीज़ें लिख सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इससे पता चलेगा कि आप सच में अवेयर हो चीज़ों के बारे में, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर आप इसके बारे में बढ़िया तरीके से लिख लोगे। उसके बाद देखो, the government must enforce some privacy laws in India, यानी कि अब यहाँ पर आप सजेशन दे सकते हो उसके रिगार्डिंग गवर्नमेंट को कुछ प्राइवेसी लॉज जो हैं वो इन्फोर्स करने चाहिए, ठीक है। It will ensure safety of data collected by this app, ठीक है। यानी कि अगर सेफ्टी लॉज आ जाते हैं, सेफ्टी लॉज इन्फोर्स कर दिए जाते हैं, तो उससे क्या है कि जो डेटा कलेक्ट किया जा रहा है इस ऐप का वो उसमें सेफ्टी इंश्योर हो जाएगी, यानी सभी लोग विश्वास कर सकेंगे कि जो डेटा इंश्योर की, जो डेटा जो कलेक्ट किया जा रहा है वो राइट पर्पजेस के लिए ही यूज़ होगा, राइट। इसके अलावा देखो, it also helps in bringing transparency and sufficient anonymity and limited access to data. अब जब जब प्राइवेसी लॉज हो जाएंगे, डेटा प्राइवेसी लॉज इन्फोर्स कर दिए जाएंगे, तो इससे क्या है, ट्रांसपेरेंसी भी आ जाएगी, साथ ही साथ एनोनिमिटी भी रहेगी कि भाई जो डेटा है वो प्रॉपर यूज़ हो रहा है, और लिमिटेड एक्सेस रहेगा, यानी हर किसी के एक्सेस में नहीं रहेगा डेटा, मतलब जो अननेसेसरी पर्सन है या अननेसेसरी हैकर्स हैं वो लोग ये डेटा का उपयोग नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस तरह से सजेशन दे सकते हो कि इसके रिगार्डिंग क्या करना चाहिए ताकि जो डेटा है उसकी ट्रांसपेरेंसी भी बनी रहे, साथ ही साथ जो है लिमिटेड एक्सेस भी हो और एनोनिमिटी भी बनी रहे, राइट। इसके बाद फाइनली हम लोग मूव करते हैं लास्ट पैरा में। यहाँ पर आप लिख सकते हो technology help us to be safe but it must not violate people's privacy, ठीक है। यानी जो टेक्नोलॉजी है वो हमें सेफ रखने में काफ़ी मदद करती है, लेकिन ये जो है लोगों की प्राइवेसी को वॉयलेट नहीं कर सकती, ठीक है। There should be proper strategies that can help the country to return to its pre lockdown situation, यानी कि प्रॉपर स्ट्रेटजीज होनी चाहिए ताकि जो है हमारी कंट्री जो है वापस से प्री लॉकडाउन सिचुएशन में आ सके, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप इस टॉपिक को बेस्ट पॉसिबल वे में लिख सकते हो। सारी जितने भी इससे रिलेटेड चीज़ें हैं, एडवांटेज, डिसएडवांटेज, पर्पज़, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो और बेस्ट वे में आप इसी तरह से इसको लिखोगे, राइट फ्रेंड्स। तो I hope आपको समझ आ गया होगा इसको कैसे लिखना है एग्जाम में, राइट दोस्तों। इसी तरह आप बाकी के टॉपिक्स भी तैयार कर लेना, जैसे कि यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट में दिए गए हैं, इन सभी टॉपिक्स को आप तैयार कर सकते हो। जो प्लेलिस्ट है उसको आप कंप्लीट वॉच कर लेना, ठीक है। इसके साथ ही साथ एप्लीकेशन और Precis की भी देख सकते हो, क्योंकि Precis का 2020 वाला जो है उसमें दिया हुआ है, तो एक बार आप देख के जाना Precis को, राइट। तो इस तरह से आप बाकी के टॉपिक्स तैयार कर सकते हो। और I hope ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करिएगा इस वीडियो को, शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों में, और सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को अगर आप में से कोई नया है तो।
राइट फ्रेंड्स, इसके साथ ही साथ आप मुझे टेलीग्राम पे ही फॉलो कर सकते हो, यहाँ पर आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स और क्लासेस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। ठीक है, साथ ही साथ एग्जाम से रिलेटेड नोटिफिकेशन भी आपको टेलीग्राम पे ही मिल जाएगी, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में ही पिन कर दूंगा, वहाँ से भी जाके आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हो। राइट फ्रेंड्स, तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.